नमस्कार दोस्तों, आप सभी की एक और नई वीडियो में स्वागत है। ये जो नई वीडियो है मैं लेके आया हूँ आप लोगों के लिए राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड का ये नोटिस है। तो ये फाइनल लिस्ट है जो candidate for appointment as जूनियर असिस्टेंट और कमर्शियल असिस्टेंट के पद पे जो भी लोग नॉन टीएसपी क्षेत्र वाले हैं तो उन लोगों की लिस्ट मैं आपके सामने शो करने जा रहा हूँ। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने पहले एग्जामिनेशन में क्वालिफाई किया, फिर सेकंड राउंड जो Hindi English typing efficiency test जो तेरह जुलाई पंद्रह जुलाई के बीच हुआ था 2022 में, उन लोगों ने भी क्रैक किया है। तो इसमें जो क्राइटेरिया क्या रखा गया है कि जो पहला जो फेज़ था उसके 200 मार्क्स का था, उसमें से 40 परसेंट आपको लेने थे। सेकंड फ़ेज़ था वो 100 मार्क्स का था, उसमें से आपको 60 परसेंट मार्क्स लेने थे। तो टोटल आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स का तो है, ए प्लस बी दोनों का मिला के रिमार्क्स है टोटल, ठीक है जी। जिसके कित, किस बच्चे के कितने कितने मार्क्स आए हैं वो आप लोगों के सामने मैं शो कर रहा हूँ। तो ये नॉन टीएसपी वाले क्षेत्र के जितने भी कैंडिडेट है भाई उनकी लिस्ट में आपके सामने शो कर रहा हूँ। तो वो लोग अपना नाम अच्छे से देख लें। अगर नाम आपको यहाँ शो नहीं हो रहा है, क्वालिटी की प्रॉब्लम है या कैसी भी प्रॉब्लम है, तो आप लोग मेरे को सपोर्ट करोगे तो मैं टाइम टू टाइम अपनी क्वालिटी भी अपग्रेड करता रहूँगा। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो आप वीडियो को लाइक करें और आने वाली कोई भी अपकमिंग कोई भी सूचना है, इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए, वैकेंसी से रिगार्डिंग है, रिजल्ट है, एडमिट कार्ड है या कुछ भी सूचना अगर राजस्थान सरकार की तरफ से है तो आप लोग इसी चैनल पे आपको मिलेगी। आप लोग प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं अपनी क्वालिटी भी इंप्रूव करूंगा अगर आप लोग मेरे को सपोर्ट करते हो तो, ठीक है जी। इसके बाद मैं आपको शो करने जा रहा हूँ जो कैंडिडेट मैं आपके सामने शो करूँगा वो लोग सिलेक्टेड कैंडिडेट है राजस्थान विद्युत जो राज्य विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड में जो जिनका सिलेक्शन हो चुका है। अब कौन से कहाँ पे ये जो अलग अलग है, जैसे जयपुर है, अजमेर है, जोधपुर है, तो कहाँ आपकी ज्वाइनिंग है, कहाँ क्या है, तो वो आप लोगों को मैं अभी शो कर देता हूँ। तो ये जो है राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड में सिलेक्टेड कैंडिडेट, ये जो आपके नीचे सामने आ रहे हैं, आप, आप लोग अपना अपना नाम देख ले वीडियो को पॉज करके। तो आपके सामने मैं सारी लिस्ट है वो जो स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो आप लोग देख सकते हो कौन सा कैंडिडेट कहाँ है। और ये भी आपका विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड में ये लोग सिलेक्टेड है, इनको यहाँ पे अपॉइंटमेंट मिलने वाली है। इसके बाद आप लोगों का जो अगला जिन लोगों को जहाँ ज्वाइनिंग मिलने वाली है वो मैं अभी बता देता हूँ। अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड है भाई अगला। तो इससे अगला कौन सा है, तो आप लोगों को ये फाइनल रिजल्ट देखने को मिल रहा है आपकी इस स्क्रीन के सामने। ये लोग इनका फाइनल जो है अपॉइंटमेंट मिलने वाली है। जोधपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के लोग जो हैं ये नीचे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट दिख रहे हैं, टोटल मार्क्स इतने हैं। आपको अपनी कैटेगरी, नाम, रोल नंबर सब कुछ आपके सामने शो हो रहा है। डेट ऑफ बर्थ, आपका क्या एक्स सर्विस मैन थे, विडो थे या जो भी थे, तो आप लोगों के सामने ये शो हो रहा है।
इसके बाद मैं आपके सामने नॉन जो टीएसपी क्षेत्र वाले हैं, उनकी लिस्ट भी मैं आपके सामने शो करूँगा। तो ये फाइनल जो ये कैंडिडेट है, इनकी ज्वाइनिंग ये नौ तारीख का नोटिस है भाई, आज का नोटिस है। फाइनल इनको ज्वाइनिंग मिलने वाली है। अभी मैं आपके सामने जो टीएसपी क्षेत्र वाले लोगों की है वो लिस्ट शो करने जा रहा हूँ, वो आप ध्यान से देख लेना। इस लिस्ट में जो जो अभी आपके सामने ये लिस्ट शो हो रही है, ये जो टीएसपी क्षेत्र वाले जो लोग हैं, उन लोगों का रिज़ल्ट है। तो ये लोग भी अपना नाम, रोल नंबर जो भी है अपना अच्छे से देख लें, ये लोग सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं। अगर आपको इससे रिगार्डिंग और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग मेरे को कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको कैसी वीडियो लगी या कैसा आपको कोई अगर अदर क्वेश्चन है किसी के रिगार्डिंग, किसी इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग, तो आप लोग मेरे को बताइए, मैं आप लोगों को तुरंत रिप्लाई मैं आप लोगों को करने का प्रयास करूँगा। ठीक है जी। और चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करिए, क्योंकि आने वाली कोई भी इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों से अलग नहीं रहेगी। अगर आप लोग इससे जुड़ जाते हो तो आप लोगों को अवश्य कोई ना कोई जो है इन्फॉर्मेटिव जो है इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो ये फाइनल लिस्ट मैंने आप लोगों को दिखा दी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें और जो लोग सिलेक्ट हो गए उनको अपने फ्यूचर की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.